नमस्कार, मैं नवनीत कौर टीजीटी मैथ शिक्षा विभाग हरियाणा से आपका आज के एजुसेट प्रसारण में स्वागत करती हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात के अध्याय बीजीय व्यंजक भाग दो में बीजीय व्यंजकों के योग और व्यकलन के बारे में सीखेंगे। पिछले लेक्चर में हमने बीजीय व्यंजकों के बारे में विस्तार से चर्चा की थी। हमने सीखा था कि किस प्रकार से पेड़ आरेख बनाया जाता है और बीजीय व्यंजकों में पद और गुणनखंड किस प्रकार से निकाले जाते हैं। और साथ ही साथ हमने एक पदी, द्विपद, त्रिपद और समान और असमान पदों के बारे में जाना। आज उसी लेक्चर को कंटिन्यू करते हुए हम बीजीय व्यंजकों के योग और व्यकलन को सीखेंगे और उन पर आधारित प्रश्नों को हल करेंगे। तो हम आरंभ करते हैं बीजीय व्यंजकों का योग और व्यकलन। बच्चों, बीजीय व्यंजकों का योग और व्यकलन में हम देखते हैं सबसे पहले समान पदों को जोड़ना और घटाना। इसमें असमान पदों को समान पदों की, की तरह जोड़ा या घटाया नहीं जा सकता। तो सबसे पहले हम ले रहे हैं समान पदों को जोड़ना। रोहित एक दुकान पर गया। उसने दुकानदार से तीन पेन लिए। प्रत्येक पेन का मूल्य पी रुपए था। तो उसने तीन पेन खरीदे तो तीन पेनों का मूल्य हो गया तीन पी रुपए। अब रोहित ने दो पेन और खरीदे तो अब उसको कितनी कीमत चुकानी पड़ेगी? वो तीन पी रुपए दे चुका है, अब वो दो पी रुपए और देगा तो उसकी कीमत हो जाएगी तीन पी प्लस दो पी। तीन पी प्लस दो पी बराबर पाँच पी रुपए। रोहित ने छह रबड़ खरीदे, प्रत्येक रबड़ का मूल्य आर रुपए था तो छह रबड़ों का मूल्य छह आर हो गया। रोहित ने दो रबड़ वापस कर दिए, अब उसको कितना मूल्य चुकाना पड़ेगा? तो हम इसमें से दो आर घटाएंगे तो आ जाएगा आपके पास चार आर. देखिए ये दोनों समान पद हो गए, इनमें संख्यात्मक गुणनखंड समान नहीं है, परंतु आर यानी बीजीय गुणनखंड समान है। दोनों के बीजीय गुणनखंड आर आर हैं, तो हम छः आर में से दो आर घटाएंगे तो हमारे पास चार आर आएगा।
इसके बाद असमान पदों को समान पदों की तरह जोड़ा या घटाया नहीं जा सकता। इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं। रोहित ने एक दुकान से तीन पेन और चार रबड़ें खरीदी। एक पेन का मूल्य पी रुपये है और एक रबड़ का मूल्य चार रुपये है। अब रोहित को कितनी कीमत देनी पड़ेगी? रोहित को तीन पी जमा चार आर रुपये देने पड़ेंगे। तो क्या इनको हम जोड़ सकते हैं? तीन जमा चार सात कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि देखिए इनके जो बीजीय गुणनखंड है इसका पी है और इसका आर है, तो इन दोनों को हम नहीं जोड़ सकते क्योंकि पेन की कीमत अलग है और रबड़ की कीमत अलग है, तो हम इनको नहीं जोड़ सकते। जैसे हम पेन को नहीं जोड़ सकते रबड़ के साथ, हम उनकी संख्याएँ ये नहीं कह सकते कि हमारे पास सात रबड़ है या सात पेन है। तीन पेन है और चार रबड़ है, तो तीन पेन की कीमत तीन पी और चार रबड़ की कीमत चार, तो ये असमान पद हुए, इनको हम नहीं जोड़ सकते। इनको हम तभी जोड़ सकते हैं जब पी का मान ज्ञात होगा या आर का मान ज्ञात होगा कि एक पेन कितने का है और एक रबड़ कितने का है। बच्चों, अब हम कुछ उदाहरणों की मदद से समान पदों को जोड़ना या घटाना सीखेंगे। सबसे पहले है तीन एक्स जमा चार एक्स। तो सबसे पहले हम लेते हैं इसमें तीन एक्स जमा चार एक्स। तो देखिए इसमें दोनों में एक्स साझा है, तो तीन जमा चार इसको जोड़ लीजिए, ये आ जाएगा सात एक्स। तीन एक्स जमा चार एक्स सात एक्स। इसमें हमने जो समान बीजीय गुणनखंड है उसको साझा ले लेना है, या हम डायरेक्ट कर सकते हैं तीन जमा चार सात और एक्स एंड में आ जाएगा। एक्स को दो बार नहीं लेना है, एक्स दोनों में साझा है। अब अगले में देखिए आठ जमा पाँच जमा दो ब्रैकेट के बाहर एक्स वाई, तो ये बन जाएगा पंद्रह एक्स वाई, पंद्रह एक्स वाई। अब अगले में सात जमा तीन माइनस दो, संख्यात्मक गुणांकों को एक तरफ ले लीजिए और एन साझा ले लीजिए, तो ये बन जाएगा सात और तीन दस, दस में से दो गए आठ, आठ एन। एक बार दोबारा से इसको करते हैं। देखिए तीन एक्स जमा चार एक्स सात एक्स, आठ और पाँच तेरह, तेरह और दो पंद्रह, सात में आ गया एक्स वाई। नेक्स्ट सात में से तीन, सात और तीन दस, दस में से दो गए आठ, तो उत्तर आ जाएगा आठ एन।
नेक्स्ट है बारह ए बी में से पाँच ए बी घटाए तो इसका उत्तर बच्चों बनेगा सात ए बी। अगला उदाहरण देखिए बच्चों, इन चारों पदों को हमने जोड़ना है, चारों के चारों समान पद हैं, तो हम इनको जोड़ के लिखते हैं कुछ इस प्रकार से। अब इसमें देखिए ये प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, यहाँ भी प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, तो नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा हमारे पास ये। अब पाँच में से तीन गए दो और आठ में से चार गए दो, पाँच में से तीन गए दो, निशान बड़ी रकम का आएगा, तो हमारे पास ये आ जाएगा माइनस दो एम एन प्लस चार एम एन। अब चार में से दो गए दो, तो ये आ गया दो M N. Next example, A plus B minus तीन, बी माइनस ए प्लस तीन और ए माइनस बी प्लस तीन, इन सबको जोड़ना है, तो जोड़ते हैं इनको। अब हम क्या करेंगे बच्चों, हम इसमें ए वाली सारी रकमें इकट्ठी कर लेंगे, बी वाली सारी रकमें इकट्ठी कर लेंगे और अचर राशियां जो हैं, कांस्टेंट टर्म्स हैं, उनको इकट्ठा कर लेंगे। तो सबसे पहले हम लिखते हैं ए वाली सारी राशियां। देखिए ये आ गए, ए में से ए गया जीरो, बी में से बी गया जीरो, तीन में से तीन गया जीरो, बचा आपके पास ए जमा बी जमा तीन, तो ये आ गया हमारा उत्तर। नेक्स्ट, इन तीनों पदों को जोड़ना है, तो इस प्रकार से जोड़ेंगे। अब इनमें हम m वाली सारी रकमें इकट्ठी कर लेंगे, फिर n वाली सारी रकमें, उसके बाद कांस्टेंट टर्म्स। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास आ गया है पाँच एम माइनस चार एम और दो एम, ये लिख दिया हमने। उसके बाद माइनस सात एन प्लस तीन एन यहाँ आ गया, उसके बाद प्लस दो माइनस पाँच। अब m वाली सारी रकमों को जोड़ लीजिए, पाँच में से चार गया एक, एक जमा दो तीन, तीन एम।
सात में से तीन गए, चार, निशान बड़ी रकम का माइनस चार एन प्लस पाँच जमा दो सात तो उत्तर आ जाएगा हमारे पास तीन एम माइनस चार एन प्लस सात। बच्चों, अब हम कुछ उदाहरण करेंगे जिसमें हम घटाएँगे। तो y की दो में से माइनस पाँच वाई की दो घटाना है। तो y की दो माइनस माइनस पाँच वाई की दो, देखिए माइनस माइनस हो जाएगा इसमें प्लस, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ हो जाएगा समान पद है, एक है y की दो, y की दो को हम एक y की दो कह सकते हैं और पाँच y की दो, इन दोनों को जोड़ा तो हमारे पास उत्तर आ गया छः वाई की दो। नेक्स्ट, माइनस बारह एक्स वाई में से छः एक्स वाई घटाइए, तो ये आ जाएगा बच्चों, दोनों निशान एक जैसे हैं, जोड़ेंगे और ये समान पद है तो ये आ जाएगा माइनस अट्ठारह x y. Next, a plus b में से ए माइनस बी घटाइए, तो हमने देखो इसमें क्या किया है, ए प्लस बी के नीचे ए माइनस बी रखा है, घटाने पर दोनों के निशान बदल जाते हैं। तो बच्चों आप देख सकते हैं यहाँ पे ए में से ए गया, ए में से ए गया जीरो और बी प्लस बी दो बी। हमने क्या किया है, जब हम घटाते हैं तो निशान बदलते हैं, यहाँ कोई निशान नहीं था मतलब प्लस, ये हो गया माइनस, माइनस का हो गया प्लस, तो आपने ये निशान कंसीडर करने हैं, ए में से ए गया जीरो, बी प्लस बी दो बी, तो उत्तर आ गया आपका दो बी।
बच्चों, अब हम देखेंगे प्रश्नावली बारह दशमलव दो में घटा का सवाल, जिसमें तीन ए बी माइनस दो ए स्क्वायर माइनस दो बी स्क्वायर में से पाँच ए स्क्वायर माइनस सात ए बी प्लस पाँच बी स्क्वायर को घटाना है। तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे कि इसमें से हमने इस रकम को घटाना है तो हम ऊपर ये वाली रकम लिखेंगे पहले। तो इसको मैंने लिख दिया three A B minus two A square minus two B square. अब जब मैं इस रकम को यहाँ पर इसके नीचे लिखूंगी तो मैं एक जैसे जो पद हैं, जो समान पदों वाली संख्या है, उनको एक साथ लिखूंगी। तो अब यहाँ पे सबसे पहले है पाँच ए स्क्वायर, इसको मैं लिखूंगी यहाँ पे ए स्क्वायर वाली रकम के नीचे, तो ये मैंने लिख दिया प्लस पाँच ए स्क्वायर। अब है माइनस सात ए बी, तो इसको मैं यहाँ पर लिखूंगी, तो ये मैंने लिख दिया माइनस सात ए बी। अब तीसरा हमारे पास है प्लस पाँच बी स्क्वायर, तो इसको मैं यहाँ पर इसके नीचे लिख दूंगी।
तो बच्चों, जब हम घटा के सवाल करते हैं तो जो रकम हमारे पास नीचे होती है, इनके जो चिन्ह होते हैं, इनको हम उल्टा कर देते हैं। तो अब यहाँ पे ये माइनस है तो इसको मैं प्लस लिख दूँगी। ये प्लस है तो इसको माइनस लिखूँगी। ये प्लस है तो इसको भी माइनस लिखूँगी। और अब जब मैं इसको हल करूँगी तो ये रकम भी प्लस की है और ये भी प्लस की है, तो ये दोनों रकमें आपस में जुड़ जाएँगी। तो तीन और सात दस ए बी। अब ये दोनों माइनस के साइन हैं तो माइनस पाँच और दो सात ए स्क्वायर, फिर दोनों माइनस के हैं तो माइनस का साइन, पाँच और दो सात बी स्क्वायर। तो ये हमारे पास इसका उत्तर बन जाएगा। बच्चों, अब अगला सवाल हमारे पास है कि पाँच पी स्क्वायर प्लस तीन Q square minus P Q में से चार पी क्यू माइनस पाँच क्यू स्क्वायर माइनस तीन पी स्क्वायर को घटाना है। तो इसके लिए हम ये जो ऊपर वाली रकम है सबसे पहले हम इसी को ही लिखेंगे। और अब ये जो अगली रकम है इसको मैं यहाँ पर इसके नीचे लिखूंगी, लेकिन यहाँ पर भी मैं यही ध्यान रखूंगी कि जो समान पद हैं वो एक ही सीध के अंदर हैं। तो जैसे ये चार पी क्यू है तो इसके आगे कोई साइन नहीं है, तो इसका मतलब ये प्लस का साइन है। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी प्लस चार पी क्यू। तो इसको मैंने पी क्यू के साथ ही लिख दिया। अब अगली रकम है माइनस पाँच क्यू स्क्वायर। तो अब क्यू स्क्वायर वाली रकम मेरे पास ये है, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी माइनस पाँच क्यू स्क्वायर। तो ये भी समान पद हो गए। अब तीसरा है माइनस तीन पी स्क्वायर, तो इसको मैं लिखूंगी यहाँ पर। तो ये आपने देखा कि कैसे हम जो समान पद हैं उनको एक सीध में लिखते हैं और उनका जो साइन है प्लस है या माइनस है उसका भी हम ध्यान रखते हैं। तो इसके बाद हमने अब इनको घटाना है। तो घटाने के लिए जो नीचे वाली रकम हमारे पास होती है इसके साइन को हम उल्टा कर देते हैं। तो ये माइनस है तो ये प्लस हो गया, ये भी प्लस, अब ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा। तो दोनों ही प्लस की रकमें हैं तो साइन हमारे पास प्लस का ही आएगा और इन दोनों को हम जोड़ देंगे, पाँच और तीन आठ पी स्क्वायर। अब यहाँ पर भी दोनों रकमें प्लस की हैं तो प्लस का साइन, पाँच और तीन आठ क्यू स्क्वायर। अब यहाँ पे ये दोनों ही रकमें माइनस वाली हो गई तो माइनस का साइन। अब यहाँ पे इसके आगे कोई भी अंक नहीं है तो इसका मतलब यहाँ पर एक है, तो चार और एक पाँच पी क्यू।
तो इस तरीके से हम संख्याओं को घटाते हैं। तो आपने ये ध्यान रखना है कि जब भी हम घटा के सवाल करते हैं तो जो नीचे वाली संख्या होती है उसके जो चिन्ह होते हैं वो उल्टे हो जाते हैं और उसके बाद ही हम उसको हल करते हैं। बच्चों, अब अगला सवाल है, दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स वाई प्राप्त करने के लिए x square plus x y plus y square में क्या जोड़ना चाहिए? तो अब आपने ये ध्यान रखना है कि ये जोड़ का सवाल नहीं है, ये इस तरीके का सवाल है कि जैसे मैं आपसे कहूँ कि आठ प्राप्त करने के लिए मुझे दो में क्या जोड़ना चाहिए, तो इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि दो में क्या जोड़ें तो आठ आएगा। तो आप जानते हैं कि अगर मैं छः जोड़ दूंगी तो मेरे पास आठ आ जाएगा। तो ये छः मेरे पास कैसे आया कि मैंने आठ में से दो को घटा दिया। तो अगर मैं आठ माइनस दो करती हूँ तो मुझे छः प्राप्त हो जाता है। तो इसका मतलब जब मैं दो में छः जोड़ूंगी तो मुझे आठ मिलेगा। तो अब हमें ये संख्या प्राप्त करनी है, तो इसका मतलब हम इसको किस प्रकार से लिखेंगे, दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स वाई, हम इसमें से इसको घटा देंगे। तो फिर वही हम समान पदों का ध्यान रखेंगे। यहाँ पे मैं लिख दूंगी x square plus x y, इसको मैं यहाँ पे लिख दूंगी प्लस वाई स्क्वायर। अब यहाँ पे ऊपर मेरे पास कोई वाई की रकम नहीं है तो मैं इसको इस तरीके से लिख दूंगी। और अब इनको मैं घटाऊंगी, तो घटाने के लिए आप जानते हैं कि यहाँ पे जैसे ये प्लस का साइन है तो ये माइनस बन गया, ये भी माइनस हो गया और ये भी माइनस हो गया। तो अब दो एक्स स्क्वायर और यहाँ पे ये क्या है, ये एक एक्स स्क्वायर है, तो दो में से जब एक जाएगा तो हमारे पास एक ही बचेगा एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर ये भी एक एक्स वाई है तो प्लस तीन और माइनस एक, तो प्लस तीन जो है ये बड़ी संख्या है तो प्लस का साइन, तीन में से एक जाएंगे तो दो एक्स वाई, और यहाँ पे हम सीधा ही इसको लिख देंगे माइनस वाई स्क्वायर।
तो बच्चों, अंत में आपके अभ्यास के लिए एक्सरसाइज 12.2 दी जा रही है। आपने जो भी सीखा आप उसका घर पे अभ्यास करेंगे और अंत में एक्सरसाइज 12.2 भी सोल्व करेंगे। Thank you.